चलो दोस्तो तो अब हम लोगे start करते है Python को तो जैसे कि आप सबको पता है Python एक programming language है तो यहाँ पे मैं type भी कर जीता हूं Python क्या है सब लोग क्या समझते है Python को Python है क्या एक programming language राइट और अगर आप थोड़ा सा एक स्टेप और आगे निकले तो लोग python को क्या बोलते हैं python is general purpose higher level language यही बोलते है python को लोग क्या बोलते हैं लोग python को python एक general purpose और high level language है क्या है high level language तो यह तीन वर्ड मैंने आपके सामने लिखे हैं python को लोग क्या बोलते हैं programming language और आगे निकल के क्या बोलते हैं general purpose high level language यह तीनों वर्ड को हम लोग समझेंगे diagram के format में तो चलो diagram के format में हम लोग इसको समझते हैं यह एक इंसान है और यह एक इंसान है ठीक है इंसान का थोड़ा सा photo image अच्छे से बना लेते हैं हम लोग आपर इतना चलेगा चलो यह दो इंसान ठीक है और यह एक computer है यह computer है computer ले ले यह फिर आप mobile device ले ले यह कोई भी electronic device आप लेने अगर हम बात यह करते हैं कि यह दो इंसान इंसान नंबर वन और इंसान नंबर टू अगर यह यह दो इंसान अपस में बात करना चाहते हैं तो इनको क्या requirement है basic क्या चाहिए यह दो इंसान अगर आपस में बात करना चाहते हैं तो यह दोनों इंसान के पास language होनी चाहिए चाहे वो language हिंदी हो चाहे वो English हो चाहे मराठी हो चाहे Chinese हो चाहे जापानी हो रई हां अगर यह हिंदी में बात करना चाहते हैं तो दोनों को चाहे दोनों को इंग्लीज आनी चाहिए अगर यह दोनों इंग्लीज में बात करना चाहते हैं दोनों को इंग्लीज आनी चाहिए लिकनी यहां पर एक अगर और आगे हम लोग निकलें तो लेंग्विच के साथ साथ उस लेंग्विच के अंदर बने हुए सब्द Image पता होना चाहरा क्योंकि आपस में यह language का बनी है आप बोल सकते ABCD लेंग्वेज इतने ABCD 26 करेक्टर में ही बनी है इसी 26 करेक्टर में इंग्लिस के सारे सब्द बनाए गए है और जब हम लोग बात करते हैं आपस में तो उन सब्द का इस्तेमाल करते हैं उस वर्ड का इस्तेमाल करते हैं तो अगर ये दोनों आपस में बात करना चाहते हैं तो उस इंग्लिस के वर्ड भी इनके पास होना चाहिए ठीक है चलो मा बात करें यह इंसान अगर यह computer से बात करना जाते हैं तो अब कैसे करेंगे सिंपल अब बोलेगे किटी के काम करते हैं कंप्यटर को इंग्लिस सिखा देथे और आप तो यह सोच रहेगे कंप्यटर को चाय जाता हूं कम्पुटर सिर्फ एक ही लैंग्वेज जानता है zero लैंग्वेज बस तो आप लोग सोच रहे होंगे ठीक बढ़े को सिखा देंगे computer ही सब कुछ नहीं सीख सकता कि computer सिर्फ 01 language को जानता है और कोई language हो नहीं जानता तो अब कैसे बात करेगा भाई इंसान computer से simple है भई भगवान ने इंसान को इतना दिमाग दिया है कि कुछ भी सीख सकता है तो कहा गया ये इंसान को बोल दो कि computer जो language समझता है ओ language सीख ले उस language के सब्द सीख ले तो ठीक है ये इंसान ने उस language को भी सीख लिया जो computer को समझ में आती है 01 और उस 01 के सारे word भी सीख लिया जिससे ओ computer से बात करता है चलो माल लेते ही कि ये इंसान को 01 language आगी अब ये computer से बात करना है कैसे बात करेगा ये समझो तो माल लो अगर ये इंसान computer से बात करना चाहता है और अगर computer को बोलना चाहता है ए क्या computer को ए बोलना चाहता है तो यह A नहीं बोलेगा यह computer को A बोलेगा कैसे computer की भासा में और computer की भासा क्या 0 1 तो 0 1 की भासा में A बोलेगा तो अगर 0 1 की भासा में A कैसे बोलेगा यह देखना चाहते हो तो Google में हो और यहाँ पर लिखू binary converter यहाँ पर टाइप करो A convert ये लो ये इनसान ऐसे बोलेगा ऐसे चलो अब computer ने उसकी A को एक्सेप्ट कर लिया अब computer से reply करना चाहता है तो computer माल लिजे reply करता है accept या reject तो कैसे करेगा क्या English में accept लिखके उसे reply करेगा क्या English में उसे reject लिखके reply करेगा नहीं computer उसे binary language में reply करेगा तो अगर हम ये देखें computer उसे binary language में reply करता है accept या reject तो कैसे होता है binary language कैसे उसकी coding होती किसी देखे जारा आप यहां पर यहां पर लिखें आप कंप्यूटर ने बोला रिप्लाई किया हुआ उसे एक्सेप्टेड देखो कुछ इस तरीके से रिप्लाई करेगा लो इस तरीके से एक्सेप्टेड अगर कंप्यूटर रिजेंट बोलता है तो कैसे करेगा वह भी देख लेए आप कोन रिए वह एक्सेभמה और फी तरीके सेवद मेड़री nossa वोलाई में व स pilτιंग क्सेप्त добрई Format घट God हम्यूटर बोलाई में वह Almostback हुआ को हम्यूटर लोलाई करेवई हैंगा तरीका से'd हैंग olduğu सेंग है मैं समय अगई हिं तो यह इन्सान को सारी छीज़ सीखनी पड़ेगी अच्छा अच्छा कंप्यूटर ने ऐसा बोला है तो आच्छा एकसेप्टिड बोला है अब माल लो है इंसान कंप्यूटर से बोलना चाहता है हेलो क्लाउड नों से कैसे बूलेगा हेलो क्लाउड नॉलेज को भी बाइनरी लैंगुड बूलेगा जिरो बन चलो देखते हैं कैसा आएगा निकल के हेलो क्लाउड नॉलेज करो करो कि यह लोग कुछ इस तरीके से निकल के आया है कुछ इस तरीके से क्या लिखा दो यह हेलो यह लिखा रहा है चलो अब थोड़ा सा और आगे बताता है अब यह इंसान कंप्यूटर से क्या बोला हेलो क्लाउड नॉलेज कैसे लिखा इस तरीके से लेकिन यह जो लिखा है न इस इंसान ने यह किसी फाइल में लिखा होगा और ऐसे सिंपल तो नहीं लिखा होगा कुछ सिंटेक्स भी में से जुटल लिखा गया है। है यह ंगतारा 24 अगि प्रखुन दिया तो फाइल के अंदर जो आपने लिखा है यह जो आपने और पूरी पूरी बारी के कोडिंग की है इस कोड़िंग को ही हम लोग कहते हैं प्रोग्रामिंग समझारे भी बज़ आपे इस coding को ही हम लोग क्या कहते हैं programming जिस तरीके से ये इंसान इस इंसान से जब बात करता है तो सब्द का इस्तमाल करता है और उस सब्द बनाई गई होगी और सब्द के तो instruction पास कर रहा है ने तो ऐसे ही हम जब ये इंसान जब computer से बात करता है तो वो क्या करता है hello cloud knowledge बोलना चाहता है तो फाइल के दे हो पूरी के पूरी coding करेगा अपना उसकी particular syntax के तौर पे वो फाइल बनाएगा उससे फाइल के तूर कॉल करेगा उससे instruction पास करेगा उसको कहते हैं हम लोग programming क्या कहते हैं इसी को कहा जाता है coding इसी को कहते हैं पहले लोग coding कहते थे अब लोग standard language programming कहने लग गए इसी को कहा जाता है programming और ये जो लिख रहा होता है ये जो फाइल बना रहा होता है उस इंसान को कह दिया जाता है programmer तो कोई ने कोई इंसान तो ऐसा करी रहा होगा मालों यह इंसान कर्रा है ठीक है यह इंसान कर रहा इनहुत है तो इस इंसान को क्या करने जाता है programmer इसको कहती है गया programmer समझा आगे मेरी बात यहाँ पर तो यह क्या हुआ programming language समझा आगे इसका मतलब programming का मतलब क्या हुआ आप file के अंदर जो भी coding कर रहे हो तो इसको programming कहते है और language एक भासा होती है तो यह इंसान computer से कैसे बात कर रहा है 01 की language में इसी को कहते है programming language क्योंकि यहाँ पर भी इंसान को क्या करना पढ़ रहा coding करना पढ़ रहा file के अंदर समझा आ रहे हैं बात यहाँ पर चल अब थोड़ा और आगे निकलते है अब अगर इस इंसान को computer से बड़े बड़े बास करने बड़े बड़े काम करवाने तो आप सोचिए इस इंसान को कितने बड़े लेवल पे यह binary language में coding करनी पढ़ेगी कितने बड़े लेवल पे यह binary language में उसे programming करनी पढ़ेगी आप सोच भी नहीं सकते इतने बड़े बड़े प्रोग्राम आज कल कंप्यूटर पे चलते हैं और कंप्यूटर साफ सब कहता है मुझे और कोई भासा समझ नहीं आती मेरे को कुछ बोलवाना तो ऐसी बोलो तो यह बहुत बड़ी समस्य थी लोगों के साथ इंसानों के साथ यार इंसान कब तक इतना इतनी बड़ी-बड़ी कोडिंग लिगता रहेगा ऐसे तो परिशान हो जाएगा है तो इसका सलोषन क्या है इसका सलोषन आया कि इनसान को कंप्यूटर से बात करवाना है तो एक नई यह artificial language बनाई गई गई मार्केट में वह artificial language क्या है एक प्रकार से एक नई language तयार की गई computer से बात करने के लिए उस language को हम लोग कहते हैं assembly language क्या कहते है assembly language तो अब कहा गया इंसानों को कि भाई तूं कम्प्यूटर से बात करना चाहता है तो तूं काम कर binary language में मत लिख कोड तूं कोडिंग मत कर तो assembly language में कर assembly language थोड़ी सी तुझे इसी पड़ेगा तो अगर ये इंसान computer से बोलना चाहता है hello cloud knowledge और assembly language में कैसे बोलेगा देखो इस तरीके से बोलेगा कुछ अल्फावेटिक आ जाएंगे हाँ पर ऐसे आ गया जाते फॉर इंग्जामपल ये लो क्लाउड बोलना चाहता है CLO 1010 ये लो ये इंग्जामपल बता रहा हूं मैं आपको इसी में आप प्रोग्रामिंग कर लेंगे computer से बात करने के लिए लेकिन computer भाई साब तो कहते हैं मैं तो आपको आपके इस भासा को भी नहीं समझता हूं मैं तो सिर्फ 01 को समझता हूं आप क्या करें तो assembly language इसने बनाई तो उसने एक converter आपको दिया एक translator आपको दिया और कहा translator के थूँ आप अपने इस assembly language को convert कर लो binary language में फिरो binary language समझ जाये करेगा आपका computer तो converter कौन है बीच में यहाँ पर converter भाई साब आ गए तो जिसने assembly language बनाया उसी ने converter भी बनाया जिसको हम लोग कहते थे assembler समाजा रही बात यहाँ पर तो assembler क्या करता है आपके assembly language को convert करता है binary language में फिर उस binary language वो आपके machine computer को समझ में आती है और computer जब reply करता है तो reply वो direct इसको नहीं करता वो assembler को करता है assembler वापस convert करके आपको assembly language में output दिखा देता था लेकिन कहीं ने कहीं इंसानों ने फिर बोला यार यह assembly language भी हमें थोड़ा सा tough पटने लग गया इंसानों ने बोला या फिर बड़े-बड़े scientist इसका solution निकालते गए तो अब आया market में high-level language जो बहुत easy syntax होता है उसका क्या आया high-level language तो अब computer अब इंसान अगर computer से बात करना चाहता है तो ना तो उसे binary language में coding लिखने की जरू होते है ना तो उसे assembly language में coding लिखने की जरू होते है अब इंसान अगर computer से बात करना चाहता है तो वो हाई-level language में coding लिखता है तो हाई-level language को समस्ते थोड़ा सा details में तो अगर यह इंसान computer से high-level language में बोलना चाहता है hello cloud knowledge तो कैसे बोलेगा देखे जरा आप यहां पर simple सा लिखेगा print hello cloud knowledge बात खतम बस तो कितना easy syntax है पूरा same to same English human readable human को बहुत जल्दी read आ रहा है syntax बहुत easy है तो अब कहा जाता है कि कम इंसान अगर computer से बात करना चाहता है तो high-level language में लिखे लेकिन समस्या वही आ जाती है फिर से computer भाई साब कहते है कि मुझे तो यह सब समझ में नहीं आता मुझे तो आपकी assembly समझ में नहीं आई तो आपकी यह क्या समझ में आएगा भाई यह तो पूरा हाई-level language का translator है compiler आप सबको पता है जो बंदे programming background से होंगे उन्हें पता है तो बीच में आएगा compiler तो compiler भाई साब क्या करेंगे compiler भाई साब आप कि इस high-level language को convert करेंगे binary language में और binary language से समझ में आ जाएगी computer को फिर computer reply करेगा तो आपके compiler के पास आएगा compiler convert करके आपको स्क्रीन में ऐसे दिखाएगा समझारी मेरी बते हैं आपर तो आज कल IT इंडस्ट्री में जो भी आजमी computer से बात करना चाहता है सब हाई-level language से बात करते हैं अब हो हाई-level language कौन-कौन से होते हैं बताता हूं थोड़ा सा उससे पहले आप यहाँ पर समझे कि programming language कितनी packets के होते हैं यहां पर हम पहले समाझते हैं टाइस-송 प्रॉग्रामिंग लेंग्वीज मिरमिज इस सब्सक्राइब गारे आपके पूरे के पूरे IT इंडस्री के अंदर दो टाइप के प्रोग्रामिंग लेंग्विज है है आपके IT इंडस्ट्री के अंदर एक है दोस्तो लो लेवल एक है दोस्तो हाई लेवल राइट एक आपका लो लेवल एक आपका हाई लेवल का मतलब क्या हुआ लो लेवल का मतलब जिसका syntax बहुत difficult है उसे हम लो लेवल कहते हैं जिसको human read नहीं कर पाता इसली उसे low लेवल कहते हैं और high लेवल जिसको human read करता है इसली syntax wise बहुत easy है उसे कहते है high लेवल तो अगर हम यहाँ पर देखें यह इंसान कौन से language को जल्दी read नहीं कर पारा इसको नहीं read कर पारा जल्दी है इसको जल्दी से read नहीं कर पाता तो यह assembly और machine यह binary language यह सारे आते हैं लो लेवल में अगर हम थोड़ा सा और आगे जा है कौन-कौन से लो लेवल के अंदर भी आपके दो टाइप के मिलेंगे एक मिलेगा आपका machine language और एक आपका मिल लेगा assembly language तो machine language इसी को कहा जाता है binary को ही machine language भी बोलते है 01 को ही machine language बोलते हैं तो low-level language के अंदर आपका pikर मिलेवल लेग्वेच की बाते हैं तो high-level तो 900 से ज़्यादा लेग्वेच है इसे c high-level लेग्वेच में आता है, c++ high-level है जावा high-level में आता है ,cence-टनेट High-Level में आता है, python high-level प्लस लैंग्वेज हैं जो हाई लेवल पे आते हैं रहे हैं इस सब आज कल कंप्यूटर से हाई-level language के थ्रूँ बात करते हैं लेकिन अब आप बोलोगे सब नौ सो से क्योंकि python उसी का पार्ट है लेकिन python थोड़ा सा और अच्छा high-level समझो क्यों समझाता हूं देखो अभी मैंने यह इंसान computer से क्या बोलना चाहता था हेलो cloud knowledge तो यह जो syntax है ना यह python का syntax है लेकिन अगर यह इंसान सी लेंग्वेज में सी लेंग्वेज में computer से बोलना जाते हैं हेलो cloud knowledge तो देखो किता बड़ा syntax बनेगा देखो जरा चलो google में हाउ टो राइट हेलो cloud knowledge इन जावा यह c++ देखो जरा तो यह देखो hello world इसने बोल रखा है यह देखो देखो जरा c++ में कैसे बोलेगा yellow तो अगर यह इनसान python high level language के through computer से hello cloud knowledge बोलना चाहता है तो इतनी simple syntax में बोल देगा लेकिन अगर c में बोलना चाहता है तो कैसे बोलेगा देखे जरा सी में ऐसे इसे बोलना पड़ेगा यह यह बड़ा सी टेक्स में और अगर जावा में बोलना चाहता है तो देखे जरा जावा में भी है सारे मेरा c++ में भी है नीचे आते हैं यह जावा में कुछ इस तरीके से लिख कर बोलना पड़ेगा इस तरीके से बोलना पड़ेगा तो अगर आप से पूछा जाए हाई लेवल लेंगविज में और अच्छा इजी सिंटेक्स किसका है तो आप बोलो कि पाइसन का है इसलिए तो पाइसन फेमस है ऐसा क्यों है यह भी तो समझना इंपॉटेंट है आपके लिए जावा में इतना बड़ा कोड लिख रहे हो सी में इतना बड़ा लिख रहे हो पाइसन में इतनी सी लिखने में क्यों काम हो जा रहा है क्योंकि पाइथन को बनाने वाला जो फाउंडेशन टीम है, पाइथन सॉप्टर फाउंडेशन, वो टीम कहता है कि मेरे जो प्रोग्रामर होंगे न, उस प्रोग्रामर को ज्यादा माथा पच्ची मैंने नहीं करने दूँगा, PSF की टीम कहती है कि मैं खुद बैकेंड में प्रोग्रामिंग करके मैं रख देती हूं, तो उसने क्या किया, खुद ऐसे उसने जो भी कोड फोड ऐसे लिखा है अपना, कोडिंग की है, और उसको एक डब्बे के अंदर उसने पैक किया है, और उसको एक फंक्शन बनाकर कॉल कर दिया, और आपको फंक्शन दे दिया, प्रेंट नाम का, और यह सारे फंक्शन उनके लाइबरेरी में रखे हुए है, पाइथन के, PSF की टीम, PSF के, और कहा कि प्रोग्रामर को अगर कुछ बोलना है, हैलो क्लाउड नॉलेज बोलना है, तो प्रोग्रामर को C या जावा की तरह इतना बड़ा-बड़ा कोडिंग करने की जरूत नहीं है, कोडिंग मैंने बैकेंड में कर दी है, मैंने फंक्शन मना दिया, और यह फंक्शन को अठाओ और अपना काम करके निकल लो, तो देखा जाए, C में जो कोडिंग प्रोग्रामर करता है, जावा में जो कोडिंग प्रोग्रामर करता है, वो प्रोग्रामिंग, पाइथन की जो टीम है, PSR, पाइथन सौप्टर फाउंडेशन, उनकी टीम के डेवलोपर ने खुद करके रख दिया, फंक्शन मना के आप लिए इतना माथा पच्छी आपको कर रहे हैं तो programmer को easy कर दिया कि समझ आरे मेरी बात है आप तो इसी तरीके से अगर माल लिजे अगर आप कोई software बनाना चाहते माल लिजे यहाँ पर एक cloud knowledge है cloud knowledge ने सोचा कि यह मैं कुछ software बनाता हूं तो अगर cloud knowledge को software बनाएगा एक बड़ा project बनाएगा तो आप सूचिए जैसे यह print वाना function है ऐसे कितने सारे टास्क परफॉर्म करने पड़ेंगी पूरे के पूरे तो अगर एक software बनाता है cloud knowledge और java को चूज करता है तो सोचिए कित्ती सारी line की coding करनी पड़ेगी या c को चूज करता है तो कित्ती सारी line की coding करनी पड़ेगी लेकिन अगर python को मैं चूज करता हूँ तो मुझे ज्यादा coding करनी नहीं है मैं तो ऐसे कितने सारे function PSF ने बना बना कर अपनी library में upload कर रखा है मैं सिव वह function को उठाऊंगा syntax लूँगा उनके fundamental को लूँगा ओफट ओफट इधर से उधर से जोड़के अपना software बनाके जल्दी से जल्दी दे दूँगा जल्दी भी बन जाएगा syntax wise भी easy रहेगा तो यहीं तो चाहिए न के काम करते हो लोग की programmer को easy रखो हम backend में सारे ताम जम फैला के हम लोग रख लेते हम manage कर लेंगे easy करते हो उनको ऐसा क्यों पता है क्योंकि python को जिसने बनाया है न ग्यूडो वैन रौसम यह नाम है जिस बंदे ने python को बनाया है वह जब अपने जमाने में company में काम करता था तो उसे जब software बनाने होते थे तो तो बहुत परिशान हो जाता था यार यह क्या है इतना लंबा लंबा कोडिंग तो इस परिशानी की वज़े से उसने ऐसा काम कर दिया क्यारे मैं जहलता हूं परिशानी आगे आने वाली पीड़ी को परिशानी नहीं देना है समझारी मेरी वैति यहां पर तो इसी लिए लोग python को select करते हैं आज के टाइम पर तो किसी भी company को अगर नया software बनाना है तो syntax wise easy कौन है python उठालो भाई कहा जाता है कोई भी web application बनाना है python उठालो भाई सबसी easy है किसी hacker को कुछ hacking based application बनाना है python उठालो जी जल्दी हो जाएग तो इसी तरीके से कई ऐसी company है जो अपने existing software अपने existing application जुन्होंने जावा में लिख रखा है उन्होंने बोला जावा हटा के python में करते हो जी छोटा करो जी समझा रही मेरी बैत यहां पर या for example माल लिजए अगर आप आप किसी company में काम करते हैं आपको आपको कुछ एक छोटा था application बनाना है आप भी language करेंगे python उठालो जी यह कोई एक doctor है जो अपने अपने क्लीनिक में कोई application यूज करना चाहता है वो किसी दे बनवाना चाहता ह नहीं खुद python को learn कर ले और बना लेगा क्योंकि python learning based भी बहुत ईजी है c++ में सोचेगा तो बहुत कुछ पढ़ना पड़ेगा उससे java में बहुत कुछ पढ़ना पड़ेगा तो python syntax wise बहुत ईजी है क्योंकि आपको ज्यादा ताम जाम नहीं करना होता है तो इस easy की वज़ तो youtube python use करती है facebook python use करती है instagram python use करती है udemy python use करती है redhat python use करती है आज की टाइम पर हर company python use करती है अगर आप scl की बात करते है तो scl भी python use करती है अपने devos में यूज करते हो लोग क्योंकि python से आप scripting भी कर सकते हो जो आप लोग cell script से करते थे वो आप python के तुरू भी कर सकते हो विप्रो python use करती है tcs python use करती है यह सारी service based company है Google python use करती है समझ में आ रही मेरी बात हैं आपर सब लोग python use करते हैं आज के time पर तो python को हर purpose में देखा गया use होने लगा तो जब कोई भी चीज हर purpose में use होने लग चाती है तो उसको हम लोग क्या कहते है general purpose तो इसी लिए python को कहा जाता है general purpose और higher level का मतलब आपको मैंने बताई दिया syntax wise easy है इसलिए उसे higher level कहते है तो समझ में आया general purpose क्यों कहा जाता है क्योंकि हर purpose में आप python को यूज कर सकते हो आप gaming के लिए python को यूज कर सकते हो web application के लिए python को यूज कर सकते हो desktop application के लिए python को यूज कर सकते हो आप data science के लिए python को यूज कर सकते हो artificial intelligence के लिए python को यूज कर सकते हो machine learning में आप python को यूज कर सकते हो सब जगा python fit बैटती है जैसे अगर मैं बात करो अंग्रेजी language जिस तरीके से हर जगा fit बैटती है अब आप बोलोगे सरक कैसे अंग्रेजी भासा हर जगा fit बैटती जरह बताईए तो आप मुझे बताईए अंग्रेजी एक ऐसी भासा जिसको सिर्फ हम लोग बाचीत में यू नेम प्लेट में जो आपके कंपनी का नाम है एट्रेस है और कौन सी भासा में लिखा है आपने उर्दू में तो नहीं लिखा हो ना इंग्लिस में लिखा है कोई कंपनी कोई प्रडेक्ट बनाती है तो आपने प्रडेक्ट में जो नेम प्लेट है जो भी लिखती है कौन सा आप रेल विश्टेस्न चले जाएं और नाम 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 इंग्लिस तो इंग्लिस एक ऐसी बादा जो सिर्फ बात चीत नहीं हर पर्पस ने जो रहा है आपके मुबाइल में यूद देखे तो in English English में सबकुछ आएगा लैट्टों में सब English Che consolidated तो जिस तरीके से English हर परपस में यूज होती है तो English भी एक प्रकार से general purpose language आप बूलिए तो इसी तरहे के से Python भी हर purpose पर आजके time पर यूज हो रही है तो python क्या है in general purpose high level समझ मं आ गया oni Cell यह आपको पतादिया कोई भी Fician Wohn down code in क bisschen भूआ कि करते हूं मिल गपिविमील करते हो उससे समझा तिया उमीद करता हूं यह सारी चीज OVER सभगित चलतें कि अब हम छूँज के थोड़ा सा और कि चलते हैं python is open source and free language python क्या है दोस्तों open source और free language है इसका मतलब क्या हुआ पहरे समझो open source फिर समझाओंगा free open source का मतलब देखो क्या होता है मालो cloud knowledge में आपकी company cloud knowledge कोई software बना रही है तो चलो software बनाऊंगा और python को चूज किया तो ऐसे कितने प्रिंट जैसे कितने सारे functions को मैं लूँगा मालो print function को मैंने लिया और print function को बनाने के backend में जो python की टीम ने coding किये वो coding में देखना चाहता हूं बिलकुल मैं देख सकता हूं open source का मतलब ही ही है सारे के सारे code open रहेंगे तो जितने भी function यूज करूंगा सब के backend की coding में देख सकता हूं यही तो मतलब open source का मतलब तो यह open source हो गया free का मतलब क्या हुआ free का मतलब यह हुआ कि अगर मैं python language को use करके कोई software बनाता हूं कोई product बनाता हूं और उसको market में अपने client को अपने customer को sell out करता हूं न तो sell out करने के बाद as a commercial होगे मैं sell out कर रहा हूं मैं पैसे कमा रहा हूं तो sell out करने के बाद मुझे python की जो team है जो python को manage करते हैं PSA python software foundation उन्हें मुझे उन्हें कोई भी पैसे देने की जरूत नहीं है कोई भी service charge देने की जरूत नहीं है कि मैंने आपकी language को use करके कोई product बनाया उससे मैं market में पैसे कमा रहा हूं python की team मुझे कोई पैसे नहीं मांगेगी यही मतलब होता है free का लेकिन अगर मैं Java language को use करके कोई product बनाता और market में sell out करता तो Java को manage करने वाली जो organization है वो मुझे पैसे मांगती क्योंकि Java free नहीं है open source तो है बट free नहीं है और पूछा जाए Java को कौन manage करता आज के टाइम पे तो Java जब market में आई थी तो Sun Microsystem ने लाया था लेकिन Sun Microsystem Oracle ने Sun Microsystem से उसे purchase कर लिया था तो आज के टाइम पे Java को कौन manage करता और तो Oracle को मुझे free पे करना पड़ता या तो फिर Oracle मुझे ओ सारे library functions मुझे नहीं देती और मुझे बोलती कि अगर important वाले library function जो software को बनाने में मुझे जरूत पड़ते हैं वो आपको तभी मि लेंगे जब आप enterprises वर्जन लोगे Java का और enterprises वर्जन मुझे paid के साथ लेना पड़ता पैसे देना पड़ता और Oracle को तम मिलता मुझे तो समझ में आया Python की importancy open source है with free language है तो free language होने की वज़ा से companies का फायदा उठाती है भाई अगर कोई company Java में software बनाके market में sell out कर रही है और हर महिने एक करोड कमाती है माली जो company software बनाके तो 30 लाख रुपए Oracle को देना पड़ता है भाई क्योंकि Oracle का product Oracle के product से अपने अपना product तयार करके market में बेचा है ना लेकिन अगर वही company python में चीज करके बेचेगी तो python बनाने वाली company को कोई पैसे देने की जो पूरा का पूरा ही क्रोड प्रॉफिट में हुआ तो इसलिए तो हर company python को select कर रही है समझेए chronology समझेए यहाँ पर क्यों python बूम पे चल रहा है पैसा बचा रही है कंपनी का इसलिए existing company company के जो existing software से हैं जो जावा में लिखे गए हैं जो सी में लिखे गए उन्हें हटा के python में इसलिए लिखा जा रहा है पैसे बचाना है और कौन नहीं चाहता पैसे इस पर यह तो तीस लाग बचे का किसी डेवलोपर को हाइर कर लेंगे तीस लाग में वह तीस लाग बचे का द्रद्दस लाग में डेवाउस इंजिनर हाइर कर लेंगे इतो तीस लाग मैं बता रहा हूं कई company ऐसे हो तो तो 30-30 करोड देते होंगे समझ में आरी benefit क्या हूँ पाइफन के आने का इंडस्ट्री को चलो और आगे बात करते हैं पाइफन हिस क्रोस प्लेटफॉर्म लेंगवेज क्या मतलब है पाइफन हिस क्रोस प्लेटफॉर्म लेंगवेज है बहुत important term है समझते हैं थोड़ा सा टीटेल में कुछ यह एक कि लैपटाप है यह एक लैपटाप है यह एक लैपटाप कि यह विंडोस लैपटाप है कि यह आपका लिनक्स लैप्टॉप है लिनक्स OS है यह आपका Mac है ठीक है यह एक डेवलोपर है यह क्या है एक डेवलोपर है इसने एक सौप्टर बनाया और सौप्टर बनाने कि इसने कोडिंग लिखे यह इसने कोडिंग लिखे यह कोडिंग लिखे चलो तो डेवलोपर नहीं जो कोडिंग लिखे इस कोडिंग को हम लोग क्या बोलते हैं बोलेंगे सोर्स कोड क्या है दोस्तों यह source code अब यह source code इसमें तो चलेगा नहीं इसमें तो चलेगा नहीं तो हमें क्या करना होता है source code को compile करते हैं लोग तो यह रहा compiler और compiler के थूँ हमने क्या किया source code को compile किया तो compile करके इसने क्या बनाया compile करके इसने बनाया machine code जो machine को समझ में आती है तो इसने machine code बनाया लोग इस तरह के से 0101010 यही तो machine को समझ में आएगी न तो चलो इसने machine code बना दिया अब सवाल यह है कि यह जो machine code है वो window में चलेगी या Linux में चलेगी या Mac में चलेगी या तो यह जो हम लोग बात कर रहे हैं यह C language के case में हम लोग अभी बात कर रहे हैं C language C language के structure है यह पूरा यह जो मैंने अभी बताया यह वाला पूर तो मैं यह पूछ रहा हूं कि एक developer अगर C language में coding किया उसने compile किया compile करके machine code बना अब यह machine code क्या window में चलेगी या Linux में चलेगी या Mac में चलेगी या फिर तीनों में चलेगी तो दोस्तों यह depend करता है कि आपने compiler कौन सा यूज़ कि तो मालो अगर आपने compiler यूज़ किया तो turbo compiler बोलता है कि मैं जो source code को उठाके जो मैं compile करके जो machine code बनाता हूं और अगर machine code बनाने में turbo compiler यूज़ किया गया है तो यह machine code सिर्फ windows में support करेगा Linux में नहीं करेगा क्योंकि यह turbo compiler dot exe extension मना के देगा आपको और यह windows में support करेगा Linux में नहीं करेगा तो यह क्या हो गया platform dependent क्या हो गया platform dependent तो अगर linux में चलवाना है तो क्या करना पड़ेगा तो यह कहता है कि भाई आप एक दूसरा compiler लीजिए जो linux base machine code बना के देगा तो आप यहाँ पर क्या करेंगी दूसरा compiler लेंगे और कौन सा compiler लेंगे linux base compiler कौन सा आता है gcc तो आप source code को दुबारा compile करेंगे gcc compiler से फिर यह बनाएगा खुद का अपना अलग machine code यह अपना अलग बनाए और यह machine code अब रन होगा लिनक्स में यह मैक में भी नहीं होगा तो अगर मैक में करना है तो तो फिर है कहता है कि आप mac-based compiler यूज़ करिए ऐसा compiler यूज़ करिए जो machine code बनाए और mac में support करें तो फिर हमें source code को दुबारा compile कर तीसरी बार compile करने पड़ेगी और mac-based compiler कौन सा आता है llvm जो बंदे c पढ़े हैं उन्हें पता आई चीज़े machine code यह लो तो c language में कैसे होता था c language देखा जाया है तो cross platform नहीं थी लेकिन python cross play python में एक यी बार compile करना पड़ता है बार बार नहीं यहां पर देखा जाया तो बार बार compile करना पड़ रहा है इस source code को बार बार आप compile कर रहो एक बार window के लिए एक बार Linux के लिए एक बार Mac के लिए और C में तो कई बार ऐसा होता है कि source code भी आपको change करना पड़ता है क्योंकि turbo compiler कहता है कि मैं source code के जिस syntax को मैं support करता हूं GCC compiler उस syntax को नहीं करता support तो source code के syntax भी कई बार बदलने पड़ जाते हैं ऐसी LLVM कहता है कि जो syntax GCC समझता है वो syntax मैं नहीं समझता तो source code को बदलना पड़ जाता है modified करना पड़ता है समझ में आ रही है यह होता था सी में तो इसलिए C cross platform नहीं है लेकिन python को मैंने क्या बोला python is the cross platform तो python में compile एक ही बार करना पड़ेगा रही बार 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 compile करने की जोतनी है तो python में कैसे होता है समझे तो यह जैसे source code था यह source code था तो यह source code को हमने एक बार किया compile एक ही बार compile करना पड़ेगा आपको यहाँ पर python के case में बता रहा हूं यह और python के case में जब हम लोग compile करते हैं तो compile करके यह machine code नहीं बनाता सी की तरह यह बनाता है byte code क्या बनाता यह byte code बनाएगा यह यह बनाएगा दोस्तों byte code समझा रही है यह क्या बनाएगा byte code अब यह byte code आपका windows में भी Linux में भी और Mac में भी चलेगा तो python का compiler compile करके machine code नहीं बनाता सी का compiler बना रहा है python का compiler compile करके byte code बनाता है और यह रहा आपका मालो विंडोस यह रहा आपका Linux यह रहा आपका Mac यह रहा आपका Mac तो यह byte code आपका Windows में भी चलेगा यह byte code Linux में भी चलेगा यह इसे चले यह भी समझना important है right क्योंकि बॉप को जो निकल कर आता हूँ बाइट को जिस तरीके से निकल कर आता है जैसे यह byte code निकल कर आ यह दो यह byte code निकल कर निकल कर आ है लेकिन आप बोलेगे तो यह byte code इसमें कैसे चलेगा यह तो भाही मसीन टीम ने बोला कि इस बाइट कोड को अगर आप इन में चलाना चाहते तो आप एक काम करो मैं एक विंडोस के लिए मैं उलकी बनाय के लिनक्स के लिए मैं अलकी आप है तो पैधन की टीम कहती है कि बाइट कोड का अगर इस पर चलवाना है तो पहले कौकर में पीवियम दालो तो चलो पीवicon यहाँ पर इंस्ट Skills किया गया साइड में मिल जाता है चलो मैं यहां पर उपर लिख रहा हूं थोड़ा समझाने के लिए pvm कहां डाला गया इस मसीन के दर डाला गया ठीक है यह pvm इंस्टॉल हो गया यह pvm इसमें इस्टॉल हो गया तो अब python की team कहती है कि इस bytecode को ले के आईए और इस bytecode को अब इसके अंदर run करेंगे तो इसके अंदर जो pvm पड़ा हुआ है इसके अंदर जो pvm पड़ा हुआ है वो pvm क्या करेगा आपके bytecode को उठाएगा और आप हो बनाएगा machine code उस bytecode का बनाएगा machine code समझ में आ रही है तो PVR में यहाँ पर bytecode को उठाता है और machine code बनाता है bytecode का और यह machine code फिर आपके machine को आ जाएगी समझ में समझ आ रही है मरी बास यहाँ पर और फिर यह machine code समझ में आ जाएगी ऐसे ही अगर यह bytecode आपको इस Linux में चलाना है तो Python की टीम कहती ही के काम करो फिर आप Linux supported मैंने pvm बना रखा है वो pvm को ठाके लाइए और इस Linux में install करिए और जब आप इस्टॉल कर देंगे तो फिर इस bytecode को इस machine में आप रंग करेंगे तो इसके अंदर लिनक्स बेस pvm बढ़ा हुआ है वो pvm bytecode को ठाके machine code में convert कर देगा और फिर हो machine code इसको समझ में आ जाएगी यहाँ पर ऐसा समझारी बात यहाँ पर फिर यह इसे समझ लग जाएगी और ऐसे mac में चलवाना है तो यही bytecode को आप उठाके लाइए और mac बेस मैंने pvm बना रखा है तो mac-based pvm को आप यहाँ पर इंस्टॉल करिए फिर mac-based pvm क्या करेगा bytecode को ठाके machine code में convert करेगा जो mac पर support कर जाएगा फिर यह बना देगा आपका machine code समझ लग गई बात तो यहाँ पर क्या हुआ देखो यहाँ पर python में एक ही बार compile करना पड़ा वह bytecode सम्में चल रहा है compile आपको बार बार में करना पड़ा developer को ज्यादा वड़न नहीं आया यहाँ पर यह तो खास बात है python की एक ही बार compile करना पड़ा इसलिए कहा जाता है यह cross platform लेंग्वेज एक ही बार compile source code एक ही बार वही source code C++ में क्या करना पड़ता था कई बर तो ऐसा होता है कि टर्बो जिस source code के syntax तो support करता है GCC उस syntax को support नहीं कर रहा तो source code में changes करना पड़ता था यहाँ पे तो source code code को changes ही नहीं करना compile भी एक ही बार करना बस वही बाइट को समय चल रहा यह उनका अपना फीचर एक पीवियम दे रहे है पाइटन वर्चुल मसी समझागे मेरी बात यहां पर चलो अब थोड़ा सा और एक interesting चीज़ यहां पर समझो देखो बहुत important चीज़ बता रहा हूँ अब क्या होता है इसके अंदर का process समझो थोड़ा सा देखो क्या होता है यहां पर बीच में interpreter भी साथ में काम कर रहा है कैसे जिसकी वज़ा से लोग कहते है पाइटन एजा इंटर्पेटर समझाता हूँ अभी पहले C में आजाओ C में क्या होता था compiler source code को उठाता था पूरे source code को compile करता था machine code बनाते था अब यह machine code यहां पर चल जाती थी लेकिन अगर हम यहां पर देखें तो pvm क्या करता है पता है pvm जैसे compiler source code को compile किया compile होने के बाद byte code बना byte code चार लाइन का बना तो अब यह pvm क्या करता है यह pvm byte code की पहली line उठाता है उस पहली line को machine code में convert करता है machine code में convert करने के बाद machine code यहां पर run होती है उसकी बाद ही machine code delete हो जाती है फिर PBM क्या करेगा, इस byte code के दूसरी line को उठाएगा, दूसरी line को उठाके machine code में convert करेगा, machine code में convert करने के बाद उसे यहाँ पर run करेगा और run करेगे यह machine code को delete कर देगा, फिर यह VBM क्या करेगा, byte code की तीसरी line उठाएगा, तीसरी line को उठाके machine code में convert करेगा, machine code में convert होने के बाद उस मसीन कोड को इसमें रन करेगा और फिर इस मसीन कोड को डिलीट कर देगा फिर बाइट कोड क्या करेगा फिर pvm क्या करेगा इस byte code के चौथी line को उठाएगा मसीन code में convert करेगा मसीन code में आने के बाद वो machine code यहाँ पर run करेगा और इस machine code को delete कर देगा तो यह क्या हो रहा है interpreted की type interpreted के तरह से काम कर रहा है इसी को कहते है interpreted एक-एक करके एक-एक line उठाके चलना यह pvm ऐसा नहीं कर रहा है यहां पर कि byte code की चारो line उठाए और उसको मसीन code में convert करे और run करे ऐसा नहीं कर रहा उसा C करता है क क्या करता है source code का पूरा c का compiler क्या करता है source code को उठाया source code मेंई 50 यह Diese source code को उठाया compile कि document करके machine code बना machine code बनाकर इसे run करते हैं बात करता है और machine code यहाँ पर available है लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि एक line उठाता है machine code बनाता है machine code बनाकर उसे run करता है और run करके machine code को delete कर देता है समझ में आ रही मेरी बात यहाँ पर तो इसको यह जो process होता है इसको कहते है interpreted process और इसलिए लोग मार्केट में बोलते हैं पाइथन इस इंटरप्रेटेड लेकिन पाइथन की एक और खास बात में आपको बताता हूं पाइथन की जो टीम है वो कहती है कि यह वाला जो पॉर्षन है यह वाला पॉर्षन में अपने प्रोग्रामर को नहीं दिखाना चाहती है यह वाला पॉर्षन यह वाला पॉर्षन क्या कर रहा है यह कंपाइल कर रहा है यह पॉर्षन पाइथन में कंपाइलिंग का हो रहा है तो Python जो टीम है वो अपने programmer से यह वाला portion दिखाती है नहीं है उससे यह वाला portion सो करती है तो यह वाला portion जब सो करती है तो 99% लोग Python को कहते Python is a interpreted language इंडस्री में कहां करने वाले लोग भी कहते Python is a interpreted language लेकिन आज मैं उन बंदों को बताना चाहता हूँ दोस्तो Python interpreted language तो है लेकि Python साथ में compiler भी है compiler भी करता है 99% लोगों को यह बात नहीं पता कि Python compile करता है ज़रा पूछे उनसे तो यह कहते हैं कि Python compile करता ही नहीं है Python interpreted में चल रहा है मैंने ऐसे ऐसे बंदों से बात कियें जुने अभी पूरा Python में वो काम भी कर रहा है इंडस्ट्री के अंदर लेकिन अभी यह यह नहीं पता कि Python compile भी करता है वो यह कहते हैं कि सर Python सिर्फ interpret करता है अरे दोस्तो Python कहती है कि मैं अपने customer से यह पार्ट छुपा के रखती हूँ लेकिन मेरा customer चाहे तो यह compiler के process को देख भी सकता है source code मेरा compiler source code उठागे जब compile करता है bytecode बनाता हूँ सो bytecode को भी देख सकता है उस compiler के process को भी दिख सकता है हां मैं अपने customer को syntax wise easy रखने के लिए यह ताम जहम ना दिखाने के लिए मैं famous ही इस बात पे हूँ कि Python is a easy language है इसलि दिखता है तो customer को अंदर की बात पता ही नहीं होती कई programmer कहते हैं कि Python compile करता ही नहीं Python interpret करता है लेकिन आज मैं आपको बता दूँ Python compile पहले करता बाद में interpret का process start होता है और यह चीज मैं ऐसे नहीं बोल रहा है यह चीज मैं practical में दिखाऊंगा आपको compiler के process Python में compile का process मैं आपक आइक को डिखाऊंगा तब जाके आपको proof होगा तो next वाली लेक्षे में जब हम पहुझेंगे practical में सारा पहले में आपको यही करके दिखाऊंगा क्योंकि proof तो तब ही होगा न रहिट क्योंकि बहुत सारे बंदे इस lecture को त्यार होने के बाद बहुत सारे बंदे और जो जिन्हें अभी तक पता नहीं है कि Python compile करता है तो मेरी बात को काटेंगे तो मैं प्रूफ करूँ इस practical को तभी जा कि उन्हें विश्वास होगा तो मिद करता हूँ आपको समझ लग क्या हो अब कई पार इंटर्व्य में पूछाजाता कि बहुक है तो इंटर्प्यटत जो होता है न भी स्अपको समझ लग गई होगी कि एम अपर अगरकर कई बन हे इंटर्व्य में ऐसे पूछ लिते हैं कि अगर आपके सो operating system अगर market में 100 operating system है तो क्या python की team ने python की foundation team ने 100 pvm बनाए होंगे जो 100 operating system को support करें एक pvm windows को support कर रहा है एक pvm linux को एक mac को तो बिल्कुल definitely 100 operating system market में तो python की team में 100 pvm बनाएंगे जावा भी ऐसे ही काम करती है compiler with interpreter पता आपको जावा में jvm होता है तो आजकर जितने भी latest language market में आते हैं सब इसी concept में काम करते है बाइट कोड में जो यहाँ पर मैंने आपको होता है उम्मीद करता हूं दोस्तों समझ लग गए होगी चल अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं अब बात करते हैं आगे पाइथन इस एक्स्टेंशिबल लेंगवेज क्या मतलब है पाइथन इस एक्स्टेंशिबल लेंगवेज समझाता है देखो एक नया टैब ओपन करते हैं जब बड़ी बड़ी कंपनी में कोई बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आते ना तो ओप्रोजेक्ट्स पे ना कोई ओप्रोजेक्ट्स किसी एक लेंगवेज में नहीं बनता बहुत सारी लेंगवेज प्रोजेक्ट्स बनता है जैसे company में एक नया projects आया, तो यह कुछ पाइथन में लिखे गाए, python में इसके coding हुई कुछ पाइथन की, right, कुछ पाइथ की coding जैसे java में हो गई, कुछ पाइथ की coding मा जाज सी में हो गई, कुछ पार्ट की कोडिंग माल लीचे C++ में हो गई तो अब एक प्रोजेक्ट में चार लेंगवेज ही हो गई तो अब मेरो को यहाँ पर Python को Code को Call कराना पड़ेगा Java पे Python के Code को मुझे C पे तो Python as a primary language उस कर रहा हूं मैं और यह तीनों as a secondary languages कर रहा हूं तो यहां पर क्या हुआ देखो Python से मुझे Java के Code को भी Call करना पड़ा Python से C को भी और Python से C++ को तो यह प्रकार से extend हो गया पुरा तो इसको आम लोग कहते है Extensible Language तो Python के अंदर यह feature है कि आप Python से किसी अधर language में भी Call करा सकते हैं और अभी Current में देखा जाए तो 28-29 ऐसे language है जिसको Call कर सकते हैं Python से तो इसलिए Python को कहा जाता है Extensible Language तो अगर आप YouTube में देखे तो YouTube जो बना है उसके कुछ पाट पाइथन में लिखे गए कुछ C में कुछ जावा में तो कहीं न कहीं यहाँ पर देखा जाए Python यह एक्टेंचेबल लेंगवेज है ऐसा कैसे होता है इसके लिए पाइथन ने पाइथन की जो टीम है वो पाइथन को डिफरेंट डिफरेंट लेंगवेज में इंप्लिमेंटेशन की गई है पाइथन इंप्लिमेंटेशन के बारे में तो पाइथन को डिफरेंट डिफरेंट लेंगवेज में इंप्लिमेंटेशन की गई है पाइथन को C लेंगवेज में भी इंप्लिमेंटेशन की गई है पाइथन की इंप्लिमेंटेशन जावा में भी की गई है पाइफन की implementation आप देखा जाए यहां पर तो C++ में भी की गई है Python की implementation अगर हम बात करें तो यहां पर .NET में भी की गई है तो Python की implementation different language में की गई है तो एक बार पहले यह समझो कि language की implementation होती कैसे पहले तो एक बर यह समझ में आए तब आप की दिमार्ग में doubt होगा कि सरे आप कैसे बात करें Python को C में भी लिखी गई, Java में लिखी गई, क्यों लिखी गई C में जब Python को C में लिखी है तो हम C ही use करते हैं कई लोग ऐसा बोलते हैं समझाता हूं देखो क्या होता है जैसे C language जब बनी मार्केट में तो C language के syntax बहुत lengthy है, C language के syntax बहुत lengthy है तो Python को develop करने वारा जो develop developer है जो बंदा है ग्यूटू वेंडरॉसम उसको पसंद नहीं आया ऐसी तो उसने क्या किया, उसने क्या क्या C language को उठाया और coding करना स्टार्ट कर दिया यह फटा-फट उसने coding की, coding करके उसने क्या क्या, इस code को डबे में pack किया और एक function से call करा दिया यह लो बाई, अपनी library बना है उस library में रख दिया और ऐसे compiler बना लिया और लोगों को कहा कि यार आपको कुछ software बनाना है, अच्छा आप आपको C में इतनी साई coding करने की जबतनी है, मैंने coding करकर के function बना दिया, आप यह function उठाईए, मेरे syntax को follow करिये, मेरे mathematical को follow करिये और यह लिजे, कि मैंने एक आपको नई language बना के दे दी, समझ में आई ऐसे ही तो language बनती है, भाई एक बात बताओ, आपको हिंदी आती है, मुझे हिंदी आती है, आप और मैं दोनों cybercrime में जोइन कर लिए, CPI में जोइन कर लिए, अब आप CPI में जब जोइन कर लेते हो और जब ड्यूटी पीरेड में होते हो तो आपको पता CPI के language अलग होती है, मतलब आप लोग ना code word में बात करते हैं, ओ code word भी हिंदी ही रहेगा लेकिन अलग तरीके से, जैसे वो पानी को पानी नहीं बोलेंगा, पानी को बोलेंगा दूद, और आप उनका code बड़ा लग हो गया, तो उन्होंने अपनी एक language तैयार की, कहां से तैयार की, बेस क्या हिंदी, तो ऐसे ही Python की जो developer है, उन्होंने C language को ही modified करकरके, C language में ही coding करकरके, और function बना बना के, वो function को library में रखके, अपना compiler बना के, हमें दे दिया, बोला, कुछ भी काम करना है, software बनाना है, यह बहुत काम, मेरे mathematical, मेरे syntax के तोर पे, follow करके ले जाए, तो यह एक language, ऐसे ही language बनती है, तो ऐसे ही Python को C में भी develop किया गया, पाइथन को Java में भी develop किया, ऐसा क्यों किया गया, ऐसा किया गया, तभी तो Python extensible का feature provide करती है, समाझ आ रही मेरे बैस यहां पर, तो Python को, देखा जा, Python के implementation, तो 26, 27, 26 implementation है Python के, जैसे एक आपको है, C Python, जाइथन, रइट, ऐसे आरेन पाइथन, पाइपे, बहुत सारे मिल जाएंगे, समझ में आगे, तो यह C Python, जाइथन, ऐसे आरेन, पाइथन, पाइपे, एंड नमबर उफट है, 67 है, जब गूगल करेंगे, आपको मिल जाएगा, क्लिर, तो यह C Python, नाम से ही पत्तर रगता है, C में लिखी गई, जाइथन देखा जादो, जाबा में लिखी गई, तो उम्मिद करते हैं, सारे टम्स आपको समझ लग गए होगी, चलो, आप और आगे चलते हैं, अब हम लग बात करते हैं, पाइथन हिस्ट्री के बारे में, हिस्ट्री का मतलब पाइथन को बनाया किसने और पाइथन के कितने वर्चन है, तो पाइथन को बनाने वाले बंदे का नाम है ग्युडो वैंड्रॉसर, और इसने पाइथन को डेवलोब किया, डेवलोब स्टार्ट किया था डेवलोब करना, 1989 में और दो साल लग गये थे, 1991 में इसने पाइथन को डेवलोब करती है, और डेवलोब करने के बाद इसने एक संस्था तयार किया, एक छोटा सा ग्रुप तयार किया, उस ग्रुप का न कि सॉप्ट्वेर कि फॉंडेशन और यह संस्था और ग्यूडवें रॉसम भी इसी संस्था में काम कर रहे और यह पाइथन के पूरे के पूरे वर्जन को रिलीज करते हैं और इतने सारे इंप्लिमेंटेशन में PSF जो मैनेज करती है PSF जो वर्जन लॉंच करती है वो C-Python मतब PSF C-Python को मैनेज करती है कि बाकी अधर इंप्लिमेंटेशन को अलग अलग ऑर्गनेशन है क्योंकि ओपन सोर से लोगों ने उठा उठा के मैनेज किया तो अगर आपसे को इंटर्वी पूस्टा है कि इतने सारे इंप्लिमेंटेशन में PSF किसको मैनेज करें PSF C-Python को मैनेज करें तो जो भी PSF नए वर्जन लाती है जो भी पाइथन वर्जन हिस्ट्री तो देख सकते हैं इतने सारे पाइथन के वर्जन है देख सकते हैं देख सकते हैं और लेटेस्ट आप देखिए यह देखे 3.9.5 अब यहां पर एक मज़े की बाद आपको बताता हूं देखिए पाइथन टू पॉइंट जिरो कब आया 2000 उसके बाद पाइथन का 3.0 का स्रीज देखो कब आया 2008 में तो आप मानते हैं कि अगर पाइथन 2.0 के बाद पाइथन 3.0 आया तो अब पाइथन 3.0 के बाद जो फर्दर जो भी आएंगे नए वर्जन आप 3 के उपर ही आएंगे 2 को तो बंद कर दिया यही समझोगे ना कि 2 के स्रीज को बंद कर दिया तब ही तो 3 लाया लेकिन पाइथन ने पाइथन के टीम ने कुछ अलग किया क्या हलग किया पता है 3.0 के series को लाने के बाद उनोंने 2.0 वाले 2.0 वाले series को भी continue रखा और कब तक रखा पता 2020 तक रखा देखो यहाँ पर 2.2 वाले series को देखो यहाँ पर 2020 तक continue रखा मतलब Python ने Python की foundation team ने 2 को launch किया 2 को 2000 में launch किया उसके बाद उनोंने 2000 देखा जाए तो 8 में 3 लाया 3 आने का मतलब है कि आप 2008 के बाद जो भी नए version आएंगे सब 3 के बागे आएंगे 2 को तो बंदी कर दिया यही समझोगे ना लेकिन 2 को भी उन्होंने साथ में चला है क्यों पता है च्योंकि जब Python की team ने 3 को लाया तो उन्होंने 2 को backward compatible देना बंद कर दिया बैकेंट सपोर्ट देना बंद कर दिया बुला कि 2 को कोई सपोर्ट नहीं देंगे ऐसा बोला और 2 पे जो code लिखा गया पाइथन के 2 के series में जो code लिखा गया ना वह पाइथन 3 में चले गाई नहीं ऐसा भी बोला उसमें कि अगर मां लिजे मां लिजे मत्तब यह कि मां ऐसा समझी देखिए कि यह पाइथन 2 है ठीक है यह पाइथन 2 में मैंने कोडिंग किया ठीक है अब मार्केट में घ्या थ्री आ गया पाइथन 3 आ गया कोडिंग कि अगर मैं इस पर चला हूँ न तो यह पाइथन 3 में चले गाई नहीं यह बोलेगा भाई पाइथन 2 इइंस्टाल कर थे बैकवर्ट सपोर्ट ही नहीं कर रहा और पाइथन बनाने लिए टीम भी बहुत बढ़ी प्रॉलम थी तो उन सारी कंपनी ने पीए सब से रिक्विष्ट किया कि आप पाइथन 2.0 पे सपोर्ट और अभी बंद मत करो कंटीनी रखो तो पाइथन की पीए सब टीम ने बोला कि ऐसा करते हैं कि पाइथन 2.0 को भी हम लोग इस रीज को भी कंटीनी रखते हैं और कब तक रखा ऐसी इन्होंने 12 साल तक कंट देखा जाये है तो पाइथन 2 को इन्होंने देखा जाये 20 अप्रेंड 2020 को बंद किया 15 साल का प्रेंड लिया देखो 2016 हाला कि ऐसा होता नहीं है त्री आने के बाद फिर नीचे वाले को थोड़ी लाया जाता है आगे चला जाता है लेकिन PSP अपने ऐसा किया लोगों को ध्यान में रखते हुए तो यह थी दोस्तों पाइथन की हिस्ट्री और पाइथन का Introduction उमिद करता है आपको समझ लग गया होगा चलो अब अगर हम देखें तो पाइथन इतना फेमस है कि हर और आने वाला जो टाइम है दोजर पच्चिस का वो देखना आने वाला टाइम दोजर पच्चिस का टेटा साइंस का है और इन सब में काम करने के आपको पाइथन आना चाहिए तो आप अगर अभी से पाइथन की त्यारी करेंगे तब जाके आप अपने दोजर पच्चिस तीस वाले इयर को सिक्योर कर पाएंगे अगर आप आईटी इंडस्ट्री में जमें रहना चाहते हैं तो दोस्तों अभ पाइंगे तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी अब यहां पर बहुत बड़ी समस्य आती बंदों को न थो आसे करियर पार डिसाइट करने कई बार ऐसा होता है कि बहुत सरे ऐसे बंदे हैं जिनको पाइथन आती भी है लेकिन फिर भी अपने करियर को आगे नहीं पूरा डेवॉफ्स आता है लेकिन फिर भी अपने आपको ग्रोथ नहीं कर पा रहे हैं ऐसा क्यों बहुत सारे मार्केट में ऐसे बंदे आपको मिलेंगे जिनको पाइथन क्या सी भी आता है जावा भी आता है पाइथन भी आता है लेकिन फिर भी ग्रोथ नहीं कर पाते है बहुत सारे मार्केट में ऐसे बंदे जो पूरा डैवाउस जाते लेकिन फिर भी ग्रोथ नहीं कर पारे कहां पर समस्य आती चलो जो बंदे अच्छे से डैवलोमेंट जानते हैं जो बंदे अच्छे से कोडिंग जानते हैं जो C को अच्छे से जानते हैं जावा को अच्छे कि 40-50 लग के ही package में टिका रहता है पूरी लाइफ खतम हो जाती अगर डेवर्पस इंजीनियर की बात करें जाना चाहता है करोड के package में तो कौल company देगी वहीं डेवास को एक करोड का package व्योगा का पैकेज को एक करोड का को तुझा उसे से कि इंडिया में क्या उसे विप्परो देगी इप विशु कोई कोई प्रोड़ेक्ट थोड़ी बना रहें सर्विसे दे रहा तो सर्विसे बिस बंतों को कितना मिलता जैद जाद जाद चालिस पचास आप बाहर चले गए तो असी लाक हो गया नबे लाक हो गया देड़ करोड हो गया चलो महलो जब मोटा पैसा अगर आपको चाहिए आईट इंडस्ट्री में तो आपको ये क्रोनोलोजी समझनी पड़ेगी देखो उसके लिए आपको गूगल जैसी कंपणी में जाना होगा इंटर्विय देने और गूगल जैसी कंपणी में अगर आप इंटर्विय देने जाते हैं तो सिर्फ डेवाउप्स की नौलेज से काम नहीं बनेगा आपको पास प्रोग्रामिंग लेंगवेज होनी चाहिए क्या होने चाहिए आपके पास programming language होने चाहिए क्योंकि अगर आप Google जैसी company में जाते हैं इंटर्विय देने, DevOps इंजिनेर एज़ा हो आप और Google जैसी company में इंटर्विय देने जाते है तो वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ा नहीं पूछा जाता है कि बताइए नोड क्या होता है, cluster क्या होता है, कैसे आपको scenario दिया जाता है, आपको खा जाता है कि एक आप क्यों एक project आया आपके पास, एक web applications आपको design करवाना है ऐसे बोला जाएगा, एक web application आपको design करना है और उस web application की पूरी designing, पूरी coding, पूरी programming से लेके उसकी implementation, उसका customer load, पूरा का पूरा database management, applications management, उसका backup management पूरा आपको explain करिए, कैसे करेंगे, पूरा web application की design के साथ से पूरा आपको diagram explain करना पड़ता हूँ, आपको marker दे देंगे, आपको board आपके सामने रहेगा, आपको 45 मिनट, अई घंट आपको पूरा समझाना पड़ेगा, जैसे ये मैं आपको समझा रहा हूँ, तब जाकर आपको करूलो का package मिलेगा, कैसे समझाता हूँ, अगर हम यहाँ पर देखें, मालो अगर मैं आपके सामने के example लेता हूँ, आपको बोला गया कि SBI bank जो है न, इसकी पूरी initial stage से आपको tablet करना, पूरा का पूरा, web application सब कुछ करना है, तो कैसे करेंगे, आपने जैसे यहाँ पर लगा दिया web server, ठीक है, अब web server के लिए आप क्या करना पड़ता है, web server के लिए web designing करनी पड़ेगी आप, तो web designing के लिए होता है, web designing जो होते हैं, ज्यादा तरकिस में होते हैं, आपके HTML में, CSS, java script, right, इसमें आप web designing करेंगे, और web designing करके आप अपना web server ready करेंगे, तो कहीं ने कहीं देखा जाए, अगर आप Google जैसी company में जाना चाहते हैं, तो आपको HTML, CSS, java script तो तीनों में कोई एक आनी चाहिए, तभी आप web designing के बारे में knowledge रखेंगे, चलो आपने web designing कर दी, अब बात आती ही, भाई, applications की भी implementation करनी है, application भी बनानी है, तो applications बना दिया आपने, चलो, application किस language में बनेगी, अभी भी पूछा जाएगा आपसे, पूछा नहीं, बनवाया भी जाएगा आपसे, तो चलो ठीक है, applications बनाने के लिए आप use कर लिए, आपने python, यूज कर लो, चलो, java use कर लो, core java, c यूज कर लो, c++, यूज कर लो, dot net यिजक हो ला, application बना लिख लिए, application बना ये हो गया आपका web server, ये हो गया, application server, आप बोला गया ہے database management भी आपको करना है, तो आप database management भी लोग है, database की भी designing करो, ये अब database आप कौन सा यूज़ कर रहे है, Oracle का, MySQL का, SQL का, जो भी आपको यूज़ करना है, यहाँ पर database के भी आपको knowledge होने होनी चाहिए, database management की, चलो मैंने Oracle का use कर लिए, अब database management भी आप देख रहे हो, application भी management भी आपको यह देखना है, वेब designing भी आपको देखना है, पूरा आपको देखना है, उसके बद का आगया, database में जो data आएगा उसको, उसके लिए storage लगाना तो लोगों storage management की भी knowledge हो, storage की भी knowledge हो, आपको same storage रखना है, nice रखना है, क्या रखना है भई, आप पूरी की पूरी SBI की application पूरा initial stage से आप डेवलोप कर रहे हो, पूरा structure बना रहे हो, ऐसा नहीं की डेवलोप करके बस छोट तो पूरा architecture design करो, पूरा implementation करो, customer के load को देखो, सब कुछ देखना पड़ेगा भाई आपको, तब ही तो आपको Google में मिलेगा न, तीन करोड, चार कूड, पांच करोड, सात करोड का packet, समझा रहे ही मेरे बैस यहाप है, यह पूरी, अभी पूरी designing complete हुई माल लीजे, तो कहा गया भाई इसको internet में expose करो, तो यह लो भाई यहाँ पे, internet में expose किया गी, यह रहे आपके customer भाई साब, यह customer है, यह में एक छोटा सा overview दे रहा हूँ आपको, किस तरीके से आपने आपको मजबूत करना है बड़ी company में जाने के लिए, सिर्फ DevOps की knowledge और सिर्फ programming language की knowledge से काम नहीं चलने वाला हूँ, ध्यान रखना, तो यह customer आएगा, यह अपना web server पर आई, यह application यह database सारा designing आपने की, अब बात ऐसी आती बही, application server पर जो application आपने बना के install किया, उसको upgrade करना है, तो upgrade करने के लिए यह आपका computer आप भी developer हो अभी, अभी के लिए आप भी developer हो, यह अच्छा आता है, तो आपकी team development कर रही होगी, तो यह developer हो आप चलो, तो आप तो अपने system में coding, coding कर लोगी, coding करने के बाद, उसको कैसे यहाँ तक लेके जाये जाये, तो उसके लिए company बोले GitHub यूज करने के बाद मैंने यहाँ पर Jenkins यूज कर लिया, यहाँ पर यूज कर लिया, Jenkins यहाँ पर यूज कर लिया मैंने, Jenkins मैंने compilation के process कर वा ली है, compilation process होने के बाद यहाँ पर install कर दिया, तो यह जो process हो गई है, यह आपका CICD होगे एक प्रकार से, CICD होगे जो टेमोप्स के पार्ट होगे, समझ में आगे, अब इसी तरिके से अगर बहुत सारे customer आगे, बहुत सारे customer आए, तो पता लगा कि यह जो web server है, यह आपको 50 लग लगाने पड़ गए, database आपको लगाने पड़ गए, पचास, तो जब इसने 50-50 हो गए, तो देखा गए, भई, compile करने के बाद, पहले एक में install कर रहे थे, आप 50 में करना है, तो आप बोला गया ले भई, यहाँ पे तो एंसिबल लगा ले, तो ले भई, आपके DevOps का एक और जूड़ गया आपके पास, समझ आ रही वरिक्ति यहाँ पे है, तो यह पूरे DevOps का नीचे का पार्ट हो गया, यह पूरे DevOps का पार्ट हो गया, अब कंपनी बोला यार, यह सारे server है, इसमें थोड़ा security चाहिए, तो भई, switch router लगाईए, switch router के बाद यहाँ लीजे, fireball लगाई यह सब security के पार्ट हो गया, यहाँ fireball लगाईए, तो सारे security के पार्ट हो गया आपके, है ला, अब कंपनी बोलती है भाई, यह जो application जिस किसी OS में इस्टाल होगा, यह web server किसी ने OS में इस्टाल होगा, यह Oracle database किसी ने OS में इस्टाल होगा, OS की management, OS की hardening की knowledge होनी चाहिए, व Google Cloud पे, Azure Cloud पे रख रहे हैं, तो उसकी भी आपको अच्छी खासी knowledge होनी चाहिए, तभी तो आप explain कर पाएंगे, चलो भी cloud पे चले गए, cost बचाने के लिए, आप company बुलती है, अभी भी cost लग रहा है, एक काम करिए, container-based virtualization implement करिए, लो भाई, फिर Docker आजाएगा, फिर आपकी application direct OS में नी, Docker में चलने लग जाएगी, जब Docker आगया, तो Kubernetes आगया, इंफर्स, पूरा infrastructure मैनेज करने के लिए, workstation tool, container को मैनेज करना, तो भाई, को इंप्लिमेंट करवाया आपने, फिर Kubernetes के अपनी networking, उसकी अपनी security के parts, यहाँ पर firewall यह पूरी security ताम जाम आ गई फिर, फिर company क बोलती ही कि इस storage का backup राखना, तो भाई, backup के designing बताओ उनको, फिर company बोलती ही इसकी पूरे disaster recovery चाहिए, यह किस location में आपने लगाया, वो location crash हो गया, तो भाई DR के planning बताओ उनको, global base load balancer उनको समझाओ, यहाँ load balancer लगाओ, फिर उसके बाद आपने देखा कि cloud में तो auto scaling आ scripting का use करो, python scripting का low high programming आ गई, फिर company बोलती ही, छोटे मोटे software implementation आप ही करना है, low high programming knowledge आ गई, तो अगर आप company में चाहते हैं, मोटा पैसा लेना, तो दोस्तों यह architecture पूरा आपको clear होना चाहिए, सिर्फ आपको devops की knowledge से काम नहीं होगा, सिर्फ अगर जो बंदे development की knowledge जानते ह मैं अच्छा package ले लूँगा, कहीं नहीं difficult है, फिर development की knowledge है, तो अच्छी होनी चाहिए, कि आप company में बैटर तो आपकी तूती बोल रही है, आपके बेस में company product बेच रही है, तो ठीक है बाई, अगर हलका भूलका development का knowledge है, फिर नहीं खेल पाऊगा, फिर आपको साथ में devops होना चाहिए, तो अगर आपको किस की knowledge है, python language की knowledge है, python की तो आप development कर रहे हैं, आपको devops आता है, तो chances है कहीं नहीं आप अच्छी package पे जा सकते हो, और जो बंदे devops की knowledge लेके रखें, और python के side में कहीं कहीं कमजोर है, तो problem होती है, क्योंकि पूरे structure आपको समझ माना और अब देखो, अभी 2025 के बाद, ये devops with python के साथ data science machine learning आ जाएगा, तो वो आपको और परिशान करेगा, तो अगर आप अभी से तयारी नहीं करोगे, तो बहुत बड़े मारे जाओगे, क्या खावत है न, you have to be take umbrella before rain, बारिस के पहले आपको चाहता लेनी पड़ेगे, जैस अब अब 2018-2020 में आके AWS सीखे हो, तो मार खा रहे हो, 2020, अगर आप देखा जाए, अभी अगर आप 2020-2021 में devops को सीख ले तो ठीक है, अब 2025 में पहुच के आप devops सीख रहे होगे, जब तक machine learning आ चुका हो, तो क्या मतलब, अभी आप ये जो 2021-22 चल रहे है, इसमें पूरा devops ख काम करने लग जाए, जब आपका data science machine learning आएगा, स्विच कर जाएए data science machine learning के साइट, python तो आता ही ना, क्योंकि इस सारी चीज़े python based में है, ऐसा नहीं हो सकता है, सीखे machine learning सीख लो, आप सीख नहीं पाऊगे, क्योंकि बहुत से काम python based में हो, python सीखना पड़ेगा, समझा रहे ह चलो, तो अब बात करते हैं कि मैं आप python को किस level पर deliver करूँगा, तो दोस्तो, python को सबसे पहले मैं core level पर deliver करूँगा, पूरा basic जैसे मैंने अभी आपको बता है, पूरा development में आपको ऐसा feel होगा, कि मैं developer बन चुका हूँ, इस level में python को start करूँगा, उसके बाद, जब हम थोड़ा सा mode के devops के side ले जाईगा, मतब python को devops में कैसे use करते हैं हो बता होगा, किसी company में devops में काम चल रहा है हो, python use कर रहे हो, कैसे क्या कर रहे हैं ओ बता हूँ, AWS के साथ कैसे करते हो, पूरे पीर हम लोग python को devops के साथ कैसी utilize करता हो, सीखने के बाद फिर हम लोग अपने Python के advance के site चले जाएंगे design go, फिर हम लोग design go में देखेंगे, कैसे Python के advance वेब applications पगेर कैसे बनाते हैं, यह हम लोग सीख लेंगे 22-23 तक, 24 तक सीख लेंगे, सन 2024 तक, फिर जब 25 आएगा तो हम लोग अपने track पे आ जाएंगे, जो हमारा future है, machine learning, artificial, data analysis, इस बजर, 35 तक, यही चलने वाला है, और यह Google Company का, बोला गया है, Google Company ने बोला है, कि Python एक ऐसी language है, जो आने वाले industry में, कहीं न कहीं, 15 से 20 साल रहेगी, तो सोच लें Python की importance, तो उमेद करता हूं, सारी चीज़ आपको समझ लग गई होंगी, इसी के साथ साथ, इस वीडियो को मै करता हूं, यही पर stop, अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे Python के practical के साथ, तो मित करता हूं, सारा syntax आपको समझ में आगया होगा, मिलते हम लोग नेक्स वीडियो में, बहुत ही जल्दी Python के practical के साथ, तब तक के लिए दोस्तों, बाबाए!